हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? आशा करता हूँ दोस्तों अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर Badal educational guru पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करेंगे जो भी है आपका upward movement का जो रिपोर्टिंग है उसमें कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट लगेंगे बारे में इन्फॉर्मेशन देंगे। और दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाला हर एक आगामी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और पहुंचता रहे भविष्य में, क्योंकि दोस्तों यहाँ से मिलती है आप, आपको एक सटीक इन्फॉर्मेशन और एक सटीक मार्गदर्शन। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ तो अब बात करते हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स की कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारा upward movement हो चुका है, अब काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं, ऐसा तो है नहीं इसमें कि स्टूडेंट नया आए हो, upward movement में उन्हीं स्टूडेंट को कॉलेज मिला है जिनको पहले मिला था, यानी चेंज हुआ है कॉलेज, आपका कहने का मतलब ये है। तो कोई स्टूडेंट है प्राइवेट से गवर्नमेंट में गया है और कोई गवर्नमेंट से दूसरे गवर्नमेंट में गया है, ठीक है ना। यहाँ पर ये है। तो अब बात आती है यहाँ पर पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी जो भी है रिपोर्टिंग डेट की। अगर बात करें तो आपको पता होगा आपकी जो रिपोर्टिंग डेट है वो है आपकी पंद्रह मई शाम पाँच बजे तक, ठीक है ना। शाम पाँच बजे तक पंद्रह मई तक आपको जो भी है आपके आवश्यक दस्तावेज है वो जमा कराने हैं कॉलेज में, ठीक है ना, यानी रिपोर्टिंग करवा लेनी है सभी विद्यार्थियों को पंद्रह मई तक। तो ये आपके लिए दो तीन दिन का टाइम और है। अभी आप दो तीन दिन में अपनी जो भी रिपोर्टिंग है और जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट होगी वो डॉक्यूमेंट हम आपको बताएंगे क्या है, क्या प्रोसीजर है, क्या नहीं है, ठीक है ना। तो डॉक्यूमेंट आप सभी विद्यार्थियों को पहले की जो आपकी कॉलेज है, पहले का जो आपका कॉलेज कंटिन्यू चल रहा था उस कॉलेज में आपके सभी स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट्स होंगे, वहाँ आप जाओगे तो उसमें से आपको डॉक्यूमेंट मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं, पहले पहले बात कर लेते हैं गवर्नमेंट वालों की, ठीक है ना। गवर्नमेंट कॉलेज वालों की अगर बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज वाले जो भी विद्यार्थी हैं वो अपना upward movement में उनको चेंज हुआ है। जैसे मान के चलो कोई भी विद्यार्थी है उसको बीकानेर से अलवर मिला है, अलवर मिला है या अलवर से जयपुर मिला है या कहीं कोटा से कहीं भीलवाड़ा मिला है या कहीं भी मिला है, जहाँ भी मिला है, तो आपको क्या करना होगा, आप अपनी कॉलेज में जाओगे, अपनी कॉलेज में जाओगे और अपनी कॉलेज में जा कर के आपको जो आपका अलॉटमेंट लेटर है, अलॉटमेंट लेटर है upward movement का अलॉटमेंट लेटर दिखाना है और अलॉटमेंट लेटर दिखा करके बोलना है कि सर हमें upward movement में कॉलेज चेंज हो गया है, तो इस प्रकार से हमारी जो भी है फीस, सारी फीस है और जो भी है आवश्यक जो दस्तावेज है, जितने भी आपने डॉक्यूमेंट्स लगाए थे वो सारे डॉक्यूमेंट्स विद फीस आपको वापस रिटर्न मिल जाएगा जिस कॉलेज में आपको अपवर्ड हुआ है उस कॉलेज में, ठीक है ना। तो ये हो गया गवर्नमेंट कॉलेज वालों की सभी विद्यार्थियों की। लेकिन प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज वाले कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर हमसे जो फीस है वो हमसे फीस सोलह हज़ार ले रहे हैं। तो देखो हम आपको बता दें ऐसा कोई कॉलेज नहीं, आपकी दस हज़ार रुपये फीस, ठीक है ना, दस हज़ार रुपये गवर्नमेंट की फ़ीस और वो आपके अकॉर्डिंग टू कैटेगरी चार हज़ार रुपये एस सी एस टी वालों की है, लेकिन दस हज़ार रुपये यहाँ पर जनरल की और उनकी है, ठीक है ना। तो अगर बात करें सोलह हज़ार रुपये, तो सोलह हज़ार रुपये काफ़ी स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर हमसे सोलह हज़ार रुपये ले रहे हैं, तो सोलह हज़ार रुपये एक कॉलेज में ले रहे हैं, वो आपकी कॉलेज है केकरी वाली कॉलेज है, ठीक है ना। केकरी वाली कॉलेज अभी नई कॉलेज ओपन हुई है और उस कॉलेज में फ़ीस ज़्यादा भी है, ठीक है ना। सोलह हज़ार रुपये है उसमें फ़ीस, गवर्नमेंट की अगर बात करें तो, तो उसमें आपको सोलह हज़ार ही लगेंगे, ठीक है ना। और जो भी आपने पहले दस्तावेज जो भी डॉक्यूमेंट्स थे वो डॉक्यूमेंट्स सारे जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स थे दूसरी कॉलेज में से ट्रांसफ़र हो जाएंगे आपकी, वो अब नया कॉलेज मिला है upward movement में उसमें। अब बात करते हैं यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज वालों के साथ में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो जिन भी विद्यार्थियों को प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ है upward movement के अंदर, ठीक है ना, upward movement के अंदर प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ है, तो प्राइवेट कॉलेज वालों को क्या करना है, प्राइवेट कॉलेजों वाले स्टूडेंटों के साथ में ये हो रहा है कि मान के चलो उससे सेवेंटी सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपये ले लिए थे, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपये ले लिए थे एडमिशन टाइम पे। अब वो बोल रहे हैं कि सर हमारी जो फीस है वो रिफंड होगी कि नहीं होगी, तो आपकी फ़ीस है वो रिफंड होगी बिल्कुल। जैसे मान लो कोई भी स्टूडेंट प्राइवेट कॉलेज में था, फर्स्ट काउंसलिंग में प्राइवेट कॉलेज मिल गया था, अब उनको कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज में upward movement में गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया, ठीक है ना, गवर्नमेंट कॉलेज मान के चलो भरतपुर मिल गया, भरतपुर गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया। अब उन विद्यार्थियों को क्या करना है, प्राइवेट वालों को क्या करना है, आपका जो अलॉटमेंट लेटर है वो अलॉटमेंट लेटर लेकर के आपको कॉलेज में जाना है। जैसे ही आप अलॉटमेंट लेटर लेकर के कॉलेज में जाओगे और उनको बोलना है कि सर हमें इस तरह स्थानांतरण हो गया है, मतलब हमारा जो भी ट्रांसफ़र हो गया है upward movement के अंदर हमें गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो चुका है, तो हमारी जो भी है फीस एंड सारे जो भी रिक्वायरमेंट जो डॉक्यूमेंट है वो हमें वापस रिफंड कर दो। तो जो जितनी भी आपने फ़ीस जमा कराई थी, यानी सेवेंटी थाउजेंड या सिक्सटी फाइव थाउजेंड, जैसे मान के चलो वो दस दस पाँच हज़ार रुपये आपके नहीं देंगे, मान के चलो जैसे कि अब जैसे आप एडमिशन कैंसिल करवाओगे तो हज़ार रुपये तो उसकी काट लेते हैं वो लोग, ठीक है ना, हज़ार रुपये उसकी काट लेते हैं और कुछ आपसे डोनेशन लिया होगा दो पाँच हज़ार दस हज़ार, तो वो आपको नहीं देंगे। लेकिन जो आपकी फ़ीस है, जो आपकी गवर्नमेंट की फ़ीस है, मान के चलो गवर्नमेंट की फ़ीस पैंसठ हज़ार आपने जमा कराई थी, तो वो पैंसठ हज़ार जो आपकी फ़ीस है ना वो बिल्कुल आपको रिफंड देंगे कॉलेज वाले, प्राइवेट कॉलेज वाले। तो आपको वो फ़ीस और जो भी आपने सारे दस्तावेज हैं, जितने भी आपके दस्तावेज हैं, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, आधार कार्ड, टीसी, माइग्रेशन, जो भी आपका सारे जितने भी हैं उनको लेकर के और आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो आपको अलॉट हुआ है उस कॉलेज में आपको जाना है। तो ये हो गई आपकी प्राइवेट कॉलेज वाले स्टूडेंटों की बात, उनके साथ में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है ना। और आपको डॉक्यूमेंट वही डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं जो आपकी पहले से कोई कॉलेज में थे, ठीक है ना, पहले से दूसरी कॉलेज में आपके जो डॉक्यूमेंट्स थे वही डॉक्यूमेंट्स लेकर के आपको प्राइवेट कॉलेज के प्राइवेट कॉलेज से डॉक्यूमेंट्स लेकर के गवर्नमेंट कॉलेज में जाना है। अब रही बात, काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर डीडी की भी बोल रहे हैं, हाँ तो रही बात डीडी की, तो वो डीडी कोई कोई कॉलेज में आपसे मांगेंगे, जैसे कि एसएमएस हो गया, एसएमएस हो गया, अदर कॉलेज हो गया, तो डीडी आप बनवा लीजिएगा बैंक से, आपकी डीडी ईजिली बन जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, हम आपका वहाँ रिप्लाई देने के लिए तैयार हैं, ठीक है ना। लेकिन ये आपकी इंपॉर्टेंट बात थी और सभी विद्यार्थी ध्यान दें, सभी विद्यार्थी ध्यान दें कि आपका जो भी है पंद्रह मई तक, ठीक है ना, पंद्रह मई तक सभी स्टूडेंट अपनी जो भी है रिपोर्टिंग निर्धारित रूप से करवा लें, सभी विद्यार्थी, ठीक है ना, सभी विद्यार्थी अपनी रिपोर्टिंग करवा लें पंद्रह मई से पहले पहले, ठीक है ना, पंद्रह मई से पहले पहले सभी स्टूडेंट्स कॉलेज में जाकर के अपनी रिपोर्टिंग करवा लें, अपना एडमिशन जो कॉलेज पहले था उसमें से कैंसिल करवा करके आप अपना जो भी है अलॉट हुई upward movement में जो कॉलेज उसमें आपका एडमिशन ले सकते हो, ठीक है ना। ये आपकी इंपॉर्टेंट बात है। और आपको कोई भी इशू हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ भी आपके कोई भी क्वारीज हो तो हम आप, आप हमसे पूछ सकते हो। और कोई भी आपकी प्रॉब्लम्स हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, बाकी हम आपके साथ हैं। और वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और कोई भी इशू हो तो आप हमें बताएं। लेकिन पंद्रह तारीख आपकी जो डेट है वो है लास्ट डेट पंद्रह तारीख है, पंद्रह। और अगर बात करें आपके डॉक्यूमेंट, तो डॉक्यूमेंट जो आपकी कॉलेज में जमा है वही सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के आप अदर कॉलेज में जाओ। रही बात आपकी डीडी की, तो वो डीडी आपको बनवा लेनी है। डीडी एक दिन में बन जाएगी, एक दो दिन लगेगा, एक दो दिन भी नहीं लगता आजकल तो हाल तुरंत डीडी बन जाती है, हाथों हाथ काम हो जाएगा आपका, ठीक है ना। तो डीडी भी आप बनवा लीजिएगा तुरंत। और बाकी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको upward movement में, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है, ठीक है ना। तो बाकी आपसे बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching, take care, bye bye.